मेरा नाम है हार्दिक और आपका बार फिर से स्वागत है farming with Hardik YouTube channel में। तो आज के वीडियो में हम बात करेंगे बहुत ही पॉपुलर और बहुत ही सुंदर पौधे के बारे में जिसका नाम है ixora. ixora एक बहुत ही ज़्यादा सुंदर पौधा पाया जाता है जो आपके गार्डन की सुंदरता बहुत ज़्यादा भरा रहता है और ये अपने बहुत ही सुंदर फूलों के कारण जाना जाता है। तो वीडियो में आगे बढ़ने से पहले ixora के पौधे की कुछ जानकारी ले लेते हैं। ixora एक बहुत ही सुंदर पौधा होता है जो अपने रेड, ऑरेंज और पिंक फूलों के कारण बहुत ही ज़्यादा प्रसिद्ध है। पौधा आपके गार्डन को सुंदर और अट्रैक्टिव बनाने में मदद करता है। ixora का पौधा लगाने के लिए सबसे पहले आपको एक स्वस्थ पौधा लाना है नर्सरी से, और नर्सरी से पौधा लाने के बाद आपको एक बहुत ज़रूरी काम होता है, वो है पौधे की मिट्टी का चयन करना। जो ixora के पौधे को मिट्टी पसंद होती है वो हाईली न्यूट्रिशन से रिच मिट्टी उसको पसंद होती है, और साथ ही आपको हल्की अम्लीय मिट्टी भी बनानी है। हल्की अम्लीय मिट्टी बनाने के लिए आप क्या कर सकते हो, उसके अंदर कॉफ़ी भी मिला सकते हैं। कॉफ़ी मिलाने से आपकी मिट्टी थोड़ी हल्की एसिडिक हो जाएगी। साथ ही साथ जो भी आपके ixora के पौधे की मिट्टी है वो हमेशा वेल ड्रेन होनी चाहिए। ixora की अच्छी ग्रोथ के लिए उसे लगभग दिन में पूरी सनलाइट में मिलनी चाहिए, यानी चार से छः घंटे की आप सनलाइट ixora के पौधे को दे देते हैं तो ixora के पौधा बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ बना रहेगा और उसमें बहुत ही सारे फूल आएंगे। और अगर आप अपने ixora के पौधे को बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ बनाना चाहते हैं और उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फूल पाना चाहते हैं तो वो है आपको वाटरिंग अच्छी से करनी होगी, यानी रेगुलर तरीके से आप वाटरिंग करते हैं तो आपका ixora का पौधा बहुत ही ज़्यादा स्वस्थ रहेगा। और रेगुलर तरीके से वाटरिंग करने के लिए आपको ये ध्यान रखना है कि कभी भी आप ओवर वाटरिंग अपने ixora के पौधे के अंदर मत करिएगा। सबसे पहले ध्यान रखने की बात यह है कि आपको जब आपके पौधे की मिट्टी एक दो इंच ड्राई दिखे तभी आपको उसके अंदर पानी डालना है, वरना आपको पानी नहीं डालना। ये तरीका सबसे बेस्ट है ixora के पौधे को पानी देने के लिए। आपको बरसात के टाइम पे ये ध्यान रखना है कि आपको अपने ixora के पौधे के ड्रेनेज जो होल है उसके गमले के वो एकदम देखना कि सही का से काम कर रहे हैं या नहीं, वरना ixora के पौधे में ओवर वाटरिंग के कारण वो ख़राब भी हो सकता है। पौधे के अंदर ज़्यादा से ज़्यादा फूल पाने के लिए आपको क्या करना पड़ेगा, उसके अंदर टाइम टू टाइम पे फर्टिलाइजर डालना है। तो आप इसके अंदर एक बैलेंस फर्टिलाइजर ले सकते हैं, दस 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 का आप इस्तेमाल कर सकते हैं। और साथ ही आप ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर लेना चाहते हैं तो ऑर्गेनिक फर्टिलाइजर के अंदर किसी भी तरह का कंपोस्ट ले सकते हैं कि बहुत ही कंपोस्ट के अंदर भी बहुत हाईली मात्रा में नाइट्रोजन पाया जाता है। और समर और स्प्रिंग के सीजन में आपको करना है चार से छः हफ्ते में हमेशा अपने ixora के पौधे को कोई ना कोई फर्टिलाइजर डालते रहना है। और अगर आप अपने ixora के पौधे को टाइम टू टाइम प्रूनिंग करते रहते हैं, यानी समर और स्प्रिंग के सीजन में आप उसको हल्की प्रूनिंग कर देंगे तो इससे होगा कि आपका ixora के पौधे में बहुत सारे फूल आएंगे और आपका ixora का पौधा एक बहुत ही बढ़िया शेप में आ जाएगा। और ख़राब और सड़ी गली ब्रांचेस को आप अपने ixora के पौधे से हटाते रहेंगे तो ये आपके ixora के पौधे को स्वस्थ बनाने में बहुत ही ज़्यादा मदद करेगा। आमतौर पर ixora के पौधे पर एफिड्स, फंगल डिजीज़ और स्नेल्स देखे जा सकते हैं। इनको कंट्रोल करने के लिए आप क्या कर सकते हैं, इसके ऊपर नीम ऑयल का स्प्रे कर सकते हैं। और अगर आपके पास नीम ऑयल का स्प्रे नहीं है तो आप क्या करें, साबुन के पानी का भी आप स्प्रे कर सकते हैं। इससे भी सारे कीड़े मकोड़े आपके ixora के पौधे से हमेशा दूर रहेंगे। और फंगल डिजीज़ को कम करने के लिए इंश्योर करें कि आपका पौधा हमेशा खुली हवा में रखा रहे और उसकी पत्तियों पर ज़्यादा समय तक नमी ना बनी रहे। ixora में ज़्यादा से ज़्यादा फूल पाने के लिए आप इन एक्सटर्नल टिप्स को फॉलो कर सकते हैं। सबसे पहले आप अपने पौधे की मल्चिंग कर सकते हैं, जिससे होगा कि मिट्टी में हमेशा मॉइस्चर बना रहेगा। और साथ ही साथ आपको कभी भी अपने पौधे को तेज़ हवा और अधिक पॉल्यूशन से दूर रखना है, यानी आपको ज़्यादा जिस जगह पॉल्यूशन हो उस जगह आपको अपने पौधे को नहीं रखना।
तो दोस्तों ये था आज का वीडियो जिसके अंदर मैंने आपको बताया कि कैसे आपको अपने ixora के पौधे का ध्यान रखना है। मैंने आपको सब बात की जानकारी दे दी है कि आपको उसके अंदर कौन सा फर्टिलाइजर इस्तेमाल करना है, कैसे उसकी केयर टिप करनी है। अगर ये वीडियो आपको थोड़ा भी इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो इस वीडियो को लाइक करिए और हमारे चैनल पर पहली बार है और आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा तो फटाफट से चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिए। और अगर आपके कोई सुझाव है इस वीडियो को और बढ़िया बनाने के लिए तो आप कमेंट कर सकते हैं। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया हो।